डिस्कवर अभी भी 100 सीसी में और 125 सीसी में आती है। Bajaj Discover 125 सीसी की ये बाइक लॉन्च हुई थी 2004 में। 16 साल और कई तरीके की डिस्कवर की डिस्कवरी के बाद, मतलब कई मॉडल्स कई इंजन साइजेस में इस पर एक्सपेरिमेंट करने के बाद 2020 में बजाज ने इसे डिसकंटिन्यू कर दिया। मगर आज भी इसका क्रेज कम नहीं हुआ है और आज भी आप लोग पूछते हैं सर डिस्कवर वापस कब आएगी। और भाई कई YouTube चैनलों की रोटी तो इसके फेक लॉन्च की वीडियोस बना बनाकर और फेक स्पेसिफिकेशंस बता बता कर ही चल रही है। तो हाजिर हूं मैं आपका राइडर दोस्त आशीष, आज एक छोटा सा वीडियो लेकर जहां हम बात करेंगे इसके वापस आने के बारे में और बचाना भी तो है यार आपको ऐसे फेक वीडियो से। शुरुआत करेंगे बोरिंग इतिहास से। एक जमाना था जब हीरो होंडा सीवीजी मचाती थी धमाल, ऐसा धमाल कि उसको दिल्ली में नाम दे दिया गया पुअर पीपुल्स बाइक। लोगों की इतनी ज्यादा पसंदीदा बन गई थी वो, इतनी जबरदस्त सेल थी उसकी उस समय। ये बात थी 1999 से 2001 की। फिर आई नवंबर 2002, उदय हुआ बजाज पल्सर नाम के सूर्य का। 150 और 180 सीसी में बवाल काट दिया इन दोनों बहनों ने। इसकी वजह से लोगों की जुबान पर चढ़ गया बजाज का नाम। डेफिनेटली मेल के स्लोगन ने और डेफिनेटली मेल के लुक ने यूथ्स पर कहर बरपा दिया। पल्सर के अलावा कुछ और दिखता ही नहीं था उन्हें। तुम्हारा राइडर दोस्त आशीष यानी मैं भी 2002 में अपनी पहली परफॉर्मेंस बाइक गोल हेडलाइट वाली पल्सर खरीद कर लाया सिर्फ अड़तालीस हजार नौ सौ रुपयों में। मगर द लीजेंड पल्सर की बात करेंगे किसी और वीडियो में। आज बात करेंगे पल्सर की सफलता के नशे में चूर बजाज की, जिसने दो साल के बाद 2004 में लॉन्च की एक और बाइक Bajaj Discover 125 cc. अब भाई इस बाइक ने 125 सीसी सेगमेंट में शुरू कर दिया धमाल मचाना। लोगों को ये बाइक भी काफी पसंद आने लगी, पावर की पावर और माइलेज का माइलेज। इस बाइक में आपको मिलता था DTS I engine, six spoke alloy wheels, stylish looks और पेटेंटेड एग्जॉस्ट टैग टेक्नोलॉजी, जो बेसिकली टॉर्क को लो और मिड आरपीएम पर बूस्ट करती थी, जिससे ये बाइक चलाना लोगों के लिए एंजॉयबल हो जाता था। उन्हें बढ़िया पिकअप मिलता था और बाइक को मिलती थी वैल्यू और तारीफ। फिर फिरा बजाज का दिमाग और अगले साल 2005 में उसने लॉन्च की 112 सीसी डिस्कवर, जो 125 सीसी डिस्कवर को खा गई, मतलब 125 सीसी डिस्कवर बंद कर दी गई। फिर 2007 में 135 सीसी डिस्कवर को लॉन्च कर दिया गया। फिर दो साल बाद 2009 में 112 सीसी डिस्कवर को बंद करके 100 सीसी डिस्कवर को लॉन्च कर दिया। फिर अगले ही साल 2010 में 135 सीसी डिस्कवर को बंद करके 150 सीसी डिस्कवर को लॉन्च कर दिया गया। फिर उसके अगले साल 2011 में 125 सीसी डिस्कवर वापस जिंदा हो गई, जिसे 2012 में फिर एक नए मॉडल में अपग्रेड कर दिया गया 125 ST नाम से, जिसमें इसे नई बॉडी डिजाइन और नए ग्राफिक्स दिए गए। फिर इसी पर बेस्ड तीन नई डिस्कवर आई। अगले साल 2013 में 100 सीसी डिस्कवर 100T और डिस्कवर 100M और 125 सीसी डिस्कवर 125T, जिनमें से उसके अगले साल 2014 में डिस्कवर 125T को बंद कर दिया गया और साथ ही साथ 125 ST और 100T भी बंद हो गई। और फिर वापस आ गई 125 ST पर बेस 150 सीसी डिस्कवर 150S और 150F। 150S naked थी और 150F फेयर्ड मोटरसाइकिल थी। फिर पता नहीं क्या हुआ कि पांच साल बजाज ने कैसे शांति रखी और फिर 2019 में 125 सीसी ट्रेडिशनल लुकिंग डिस्कवर 125 दोबारा लॉन्च की। मगर ये डिस्कवर और पुराने जो भी बची खुची डिस्कवरें चल रही थी सबकी सब बंद हो गई 2020 में, जहां बजाज ने 16 साल डिस्कवर की लीगेसी चलाने के बाद डिस्कवर के नाम पर ताला लगा दिया। अब सवाल आता है कि डिस्कवर फेल हुई क्यों? तो पहला है कि भाई मॉडल्स निकालने की यार एक लिमिट होती है, जितनी कम चॉइसेस होंगी उतना ही अच्छा होता है। किसके लिए भाई? सबके लिए, customers, dealers, company, even plants और वर्कर्स के लिए भी। क्यों? अरे यार इतने सारे मॉडल्स होंगे, कस्टमर शोरूम पर आया, पहले तो इतनी भसड़, फिर उसमें एक पसंद भी आया, उसमें लाल कलर नहीं आता, चलो यार नीला कलर लेकर कंप्रोमाइज कर लेते हैं, पर डीलर बोला अभी स्टॉक में नहीं है, इतनी इन्वेंट्री कैसे रखे साहब। अच्छा वहां दूसरी तरफ प्लांट में भी इतने मॉडल्स हैं कि भाई भरा पड़ा है, समझ ही नहीं आ रहा कौन सा बनाया जाए कौन सा नहीं। दूसरा, पुराने मॉडल्स चुपचाप बंद होते जा रहे हैं, कस्टमर से छुपाई जा रही है ये बातें, डीलर्स को भी अपना स्टॉक क्लियर करना है, इन्वेंट्री डेट तो करनी नहीं है। भाई ने आज एक बाइक खरीदी, पता चला अगले महीने वो डिसकंटिन्यू हो गई, उसका एक अपग्रेड मॉडल आ गया, भाई का खून खौल गया क्योंकि बंद मॉडल की रीसेल वैल्यू भी नहीं मिलती। तो भाई डिस्कवर का नाम ऐसे हो गया खराब, कस्टमर्स हो गए बुरी तरीके से खफा और शोरूम जाते तो हो जाते जबरदस्त कंफ्यूज, ये डिस्कवर ले या वो डिस्कवर ले, और अगर ले ली तो कहीं थोड़े दिनों में बंद ना हो जाए। इन्हीं कारणों से डिस्कवर की सेल्स हो गई डाउन और मॉडल करना पड़ा बंद। भाई देखो ना, सिंपल सी स्ट्रेटेजी है, एक नाम यार एक ब्रांड होता है, उस ब्रांड की ना एक इमेज बनानी पड़ती है। अब भाई एक बंदा आर वन फाइव खरीद के ला रहा है ना अगर, तो पूरी दुनिया को पता है कि आर वन फाइव आती है एक सौ पचपन सीसी में। अब आर वन फाइव का एक सौ सीसी का बच्चा या एक सौ पच्चीस सीसी का छोटा भाई निकाल दोगे ना तो यार खत्म कर दोगे उसको। सौ सीसी निकालनी है तो नया नाम दो, नया ब्रांड बनाओ। अब जब डेढ़ सौ सीसी में पल्सर ऑलरेडी आती थी तो यार क्या बेचैनी थी डिस्कवर को भी एक सौ पचास सीसी में निकालने की, सस्ती एक सौ पचास सीसी देनी थी ना, तो नया ब्रांड बनाते। उसके बाद एक सौ पैंतीस सीसी हीरो होंडा एम्बिशन की हालत देखी नहीं थी क्या, जो अच्छी खासी चलती हुई एक सौ पच्चीस सीसी डिस्कवर को एक सौ पैंतीस सीसी में अपग्रेड करने की बेचैनी हो गई। एम्बिशन की तो लुटिया डूबी डूबी, साथ में आपका पूरा डिस्कवर ब्रांड ही खत्म हो गया। अब सवाल है क्या डिस्कवर वापस आएगी? तो देखो भैया, डिस्कवर अभी भी सौ सीसी में और एक सौ पच्चीस सीसी में आती है। क्या कहा भाई? सत्तर देशों में बजाज की बाइक्स एक्सपोर्ट की जाती हैं, उनमें से कई देशों में, मगर भारत में नहीं। भाई तीन प्लांट्स हैं भारत के बजाज में, एक वालुज औरंगाबाद महाराष्ट्र में, दूसरा चाकन पुणे में और तीसरा पंतनगर उत्तराखंड में, जिसमें से औरंगाबाद में अभी भी डिस्कवर बनाई जाती है और वहीं से एक्सपोर्ट की जाती है। भारत में इसे वापस लाना कोई बड़ी बात नहीं है।
बड़ी बात है डिसीजन लेना। मैं तो ये कहता हूं कि इतने सबके बाद भी अगर डिस्कवर को वापस लाया जाए एक स्ट्रेटेजी के तहत और पुरानी गलतियों से सीखा जाए, सिर्फ एक सेगमेंट में अपनी प्रेजेंस रखी जाए, तो मुझे लगता है शायद हम डिस्कवर को दोबारा भारतीय सड़कों पर दौड़ता हुआ देख पाए, लोग उनका दोबारा स्वागत करें खुले दिल के साथ। वरना विदेशों में तो यार अभी भी दौड़ ही रही है। क्यों दौड़ रही है? वही भरोसा भारतीयों को भी देना है अगर इसको यहां पर लेकर आना है। तो राइडर भाइयों, क्या लगता है आपको, आप चाहते हैं डिस्कवर वापस आए? अगर आए तो किस सेगमेंट में आए और कितने इंजन कैपेसिटी के साथ आए? भर दो नीचे कमेंट दे दे के अपने जवाब और हिला डालो पूरे YouTube को। बजाज को भी पता चले कि आप है वो लोग जो ब्रांड बना सकते हैं और बिगाड़ भी सकते हैं, और आपकी बात सुनकर शायद बजाज भी जाग जाए। इसके अलावा अगर आपको वीडियो जरा सा भी पसंद आया है, इतना सा भी पसंद आया है, तो भाई ठोक दो वो लाइक वाला बटन, फैला दो इस वीडियो को आग की तरह, कर दो share WhatsApp, Instagram, Facebook, Telegram सब जगह। सपोर्ट कर दो यार अपने राइडर दोस्त को थोड़ा सा। आप ये सब करो, मैं जाकर कंटेंट तैयार करता हूं एक और वीडियो के लिए। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, नमस्कार, राइड सेफ।